बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम students, I am Zainab Fatima, your science teacher. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हम पढ़ रहे थे यूनिट नंबर 13 जो कि था rocks, the rock cycle and weathering. हमने पढ़ा कि Rocks क्या होती हैं, किस तरह से बनती हैं, Rocks की कौन-कौन सी टाइप्स हैं। फिर हमने पढ़ा कि Weathering का प्रोसेस क्या है। हमने Weathering की भी टाइप्स पढ़ी। आज हम नए कॉन्सेप्ट्स की तरफ जा रहे हैं, आप ध्यान से सुनते रहिएगा। आइए शुरू करते हैं। Weathering of Limestone, हमने इसे पिछले लेक्चर में पढ़ लिया कि Weathering कहते हैं Rocks की ब्रेकडाउन को। मतलब अगर तो रॉक टूट रहा है या डिसॉल्व हो रहा है तो दोनों हालतों में हम कहेंगे कि ये है Weathering of Rocks. यहाँ पे Weathering बात हो रही है ऑफ Limestone. अब Limestone की Weathering में और बाकी Rocks की Weathering में क्या फर्क है, आइए देखते हैं। Rainwater is acidic as it absorbs carbon dioxide as it falls through the air. Rainwater acidic होगा क्योंकि वो carbondioxide एब्जॉर्ब कर लेता है जब वो बादलों से जमीन तक आ रहा होता है। आपको पता है कि हमारी एनवायरनमेंट में carbondioxide मौजूद है बहुत ज्यादा एक्सेस में। जब भी बारिश होती है तो ये carbondioxide हमारे रेन वाटर के साथ एब्जॉर्ब कर जाती है और एक बहुत स्लाइट सा वीक सा एसिड बनाती है, कार्बोनिक एसिड। ये हमने एसिड्स एंड एल्कलीज वाले चैप्टर में भी पढ़ा था और इससे पिछले लेक्चर में भी पढ़ा था। अब आगे चलते हैं। When it reaches the ground, rainwater soaks into the soil where it absorbs more carbon dioxide. जब ये rain water पहुंचता है ग्राउंड में, पहले ही रेन वाटर ने carbondioxide एब्जॉर्ब कर ली है जो कि हमारे एयर में मौजूद थी। अब वो आके जब ग्राउंड पे पड़ेगा और ग्राउंड में जो सॉइल है वो उसको एब्जॉर्ब करेगा, मतलब सोक करेगा। सोक करने का मतलब होता है एब्जॉर्ब करना। फॉर एग्जांपल आप कोई फोम पकड़ के अगर पानी के ऊपर रखेंगे तो वो पानी को सोक कर लेगा, मतलब अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेगा। बिल्कुल उसी तरह जो सॉइल है वो इस पानी को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेगा, सोक कर लेगा, और जब ये पानी जाएगा हमारे अर्थ के सरफेस से सोक होके सॉइल के अंदर, मतलब इंटीरियर की तरफ, तो क्या होगा, और carbondioxide एब्जॉर्ब होगी। Comes from the bacteria. What comes from the bacteria? This carbon dioxide. आपको पता चल गया कि एयर में carbondioxide कैसे मौजूद थी। ऑब्वियसली जब हम इनहेल करते हैं हम सारी ऑक्सीजन अंदर ले जाते हैं और जब हम एक्सहेल करते हैं तो सारी carbondioxide बाहर फेंक देते हैं। प्लांट्स भी यही करते हैं। तो इसका मतलब ये तो बहुत ज्यादा ऑब्वियस है कि हमारी एनवायरनमेंट में carbondioxide कैसे मौजूद है। यहाँ लिखा हुआ है कि जब भी सॉइल ने एब्जॉर्ब कर लिया पानी को तो उसमें carbondioxide और ज्यादा एब्जॉर्ब होगी। अब यहाँ पर carbondioxide क्यों मौजूद है?
Because it comes from the bacteria feeding on dead plant and animal material. जब भी कोई प्लांट या एनिमल मरता है, फॉर एग्जांपल पत्ते जब दरख्त से झड़ जाते हैं, इसका मतलब कि वो अब डेड हैं। डेड होकर जब वो सॉइल के ऊपर जाकर गिर जाते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता वो डिके करते हैं, डिसॉल्व हो जाते हैं और उसका जो मटेरियल बचता है वो हमारा जो सॉइल है उसको अपने अंदर मिक्स कर लेता है या फिर एब्जॉर्ब कर लेता है। ये जो प्लांट और एनिमल का डिकेड सब्सटेंस या मटेरियल है, इसके ऊपर पलते हैं बैक्टीरिया। मतलब बैक्टीरिया जाकर ये डेड प्लांट और एनिमल मटेरियल खाते हैं, फीड करते हैं इनके ऊपर और एज अ एंड प्रोडक्ट बनता है carbondioxide. इसका मतलब एयर में से भी carbondioxide rain water ने एब्जॉर्ब कर ली और जब वो सॉइल के पास आई तो सॉइल में भी as a result of decomposition of dead plant and animals बन रहा था carbondioxide, जो कि इस rain वाटर ने मजीद एब्जॉर्ब कर लिया। The acid formed is carbonic acid, जिसका मैंने अभी जिक्र किया। कार्बोनिक एसिड एक वीक एसिड है और वो बनता है जब rain वाटर कंबाइन करता है carbondioxide के साथ। अब ये कार्बोनिक एसिड एक नेचुरल फिनोमेना से बन रहा है। इसकी एक दफा हम इक्वेशन देखते हैं ताकि और अच्छे से समझ आ जाए। तो आपके सामने इक्वेशन मौजूद है, rain water plus carbondioxide makes carbonic acid, which is a weak acid. As it travels down through the ground, carbonic acid slowly reaches the solid rock. अब जो पानी है वो सॉइल ने एब्जॉर्ब कर लिया, वो एक लेयर से नीचे वाली लेयर्स की तरफ आहिस्ता आहिस्ता मूव करता जाएगा, क्योंकि पानी जो है वो नीचे की तरफ जा रहा है, एब्जॉर्ब कर रहा है हमारे अर्थ का सरफेस उसको, इसलिए वो ऊपर वाले सरफेस से आहिस्ता आहिस्ता नीचे जा रहा है और एक पॉइंट ऐसा आएगा कि वो जाके सॉलिड रॉक को टच करेगा। सॉलिड रॉक मौजूद थी बिल्कुल नीचे। जब हमने पढ़ा टाइप्स ऑफ रॉक तब हमने देखा सरफेस पे Pumice था, Pumice के बाद we had Basalt और Basalt के नीचे एक बहुत सॉलिड किस्म का रॉक था Granite. बिल्कुल उसी तरह एक सॉफ्ट रॉक से आहिस्ता आहिस्ता जा रहा है सॉलिड रॉक की तरफ हमारा ये carbondioxide एब्जॉर्ब्ड पानी। तो यहाँ लिखा है if the rock is limestone, अगर ये सॉलिड रॉक Limestone हुआ then a chemical reaction takes place. तो एक केमिकल रिएक्शन जो है वो वहां पर अकर होगा। एक दफा दोबारा बताती हूँ कि जब rain वाटर हमारे सॉइल ने एब्जॉर्ब कर लिया तो ये rain वाटर आहिस्ता आहिस्ता हमारे अर्थ के इंटीरियर की तरफ जाता जाएगा और नीचे जाते जाते वो सॉलिड रॉक तक पहुंच जाएगा। सॉलिड रॉक अगर Limestone हुआ, जिसकी आज हम Weathering पढ़ रहे हैं, अगर तो वो Limestone हुआ तो वहां एक केमिकल रिएक्शन होगा। अब वो केमिकल रिएक्शन क्या होगा? Limestone is mainly made up of calcium carbonate.
Limestone बना होता है कैल्शियम कार्बोनेट से। अब कैल्शियम कार्बोनेट कहाँ से मिलता है for the formation of rocks, ये एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट है। और जब हमने पढ़ा एनिमल किंगडम और हमने डिवीजन की एनिमल किंगडम की, तब हमने देखा कि बहुत से ऐसे एनिमल्स थे इनवर्टिब्रेट्स जिनके पास शेल्स मौजूद थी और मोस्टली ये जो शेल थी ये बनी हुई थी कैल्शियम कार्बोनेट से। और अभी हमें ये पता चला कि जब भी एनिमल या प्लांट डिके करता है तो वो जाया नहीं होता, बल्कि उसका जो डीकम्पोजिशन के एंड प्रोडक्ट्स होते हैं, मटेरियल होते हैं, वो हमारे अर्थ में जाकर डिसॉल्व हो जाते हैं या मिक्स हो जाते हैं सॉइल के साथ। बिल्कुल उसी तरह ये कैल्शियम कार्बोनेट उन डेड एनिमल्स में से बचा हुआ कैल्शियम कार्बोनेट है जो कि हमारे सॉइल ने आहिस्ता आहिस्ता एब्जॉर्ब किया और अल्टीमेटली उसका एक पत्थर बना दिया, which is limestone. This is an interesting fact जो आपने याद रखना है। यहाँ लिखा है carbonic acid reacts with the rock causing erosion. अब कार्बोनिक एसिड एक एसिड है जिसने जाके रिएक्शन करना है हमारे Limestone के साथ। ये हमने तब भी पढ़ा था जब हम एसिड रेन को डिस्कस कर रहे थे यूनिट नंबर 9 में। तब मैंने आपको ये बताया था जब भी रेनफॉल होती है और हमारे इर्द गिर्द मौजूद जो carbondioxide है वो एब्जॉर्ब हो जाता है रेन वाटर में, तो एक वीक एसिड बनता है जिसकी वजह से हमारी जो रेन है वो acidic रेन हो जाती है। ये acidic रेन जब जाकर मार्बल वर्क पे या Limestone के किए गए काम, मतलब बिल्डिंग्स या फिर मॉन्यूमेंट्स के ऊपर गिरती है तो उसके सरफेस को इरोड या फिर डैमेज कर देती है। बिल्कुल इसी तरह कार्बोनिक एसिड यहाँ पर भी हमारे Limestone को डैमेज कर रहा है क्योंकि रिएक्शन कर रहा है विद कैल्शियम कार्बोनेट। तो आपको पता चल गया कि किस तरह से रेन वाटर आते आते acidic हुआ और acidic होने के बाद उसने जाकर Limestone को डैमेज कर दिया। अब ये क्योंकि केमिकल रिएक्शन था between carbonic acid and calcium carbonate, ये दो चीजों के बीच में केमिकल रिएक्शन था, इसलिए हमें पता चल गया that this is chemical weathering not physical. इसका मतलब जो हमने Weathering की दो टा-, दो टाइप्स पढ़ी थी, फिजिकल और केमिकल, उसमें से ये जो Weathering या ब्रेकडाउन या डैमेज है that is a chemical process. तो ये उम्मीद है आपको कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा। अब हम चलते हैं एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक की तरफ जो कि है cave formation. Cave formation, अब आपको पता है कि केव क्या होता है। ये वही केव है जिसमें टाइगर और लायंस जो हैं वो रहते हैं जंगलों में। अब हमने कभी ये नहीं सोचा कि ये केव बनता कैसे है, और जो मोस्टली केव्स होते हैं वो होते हैं इनसाइड द अर्थ क्रस्ट, बाहर बहुत कम मौजूद होते हैं। या फिर ये हो सकता है कि किसी पहाड़, कोई पहाड़ था जिसकी Weathering के एंड प्रोडक्ट था केव। अब देखते हैं वो कैसे।
Number one point is, as water seeps through cracks in the limestone, the acid dissolves the rock. अभी आपने देखा कि किस तरह रेन वाटर आहिस्ता आहिस्ता करके एब्जॉर्ब होता जा रहा था हमारे अर्थ क्रस्ट में और सोक होता हुआ हमारे हार्ड रॉक तक पहुंच रहा था। यहाँ हार्ड रॉक में पहुंचते ही उसने रॉक को डैमेज करना या डिसॉल्व करना शुरू कर दिया। इस डैमेज की वजह से रॉक में एक क्रैक आ जाएगा। एज वाटर सीप्स, मतलब आहिस्ता आहिस्ता जब वाटर नीचे आ रहा है through cracks in the limestone, limestone में मौजूद क्रैक्स में से ये पानी जब नीचे आएगा, the acid dissolves the rock. Acid जो है वो रॉक को डिसॉल्व कर देगा and enlarges any cracks or joints to form a shaft. अब शाफ्ट क्या है, क्रैक क्या होता है ये तो आपको पता है। मतलब रॉक के अंदर अगर सिर्फ एक क्रैक आया हुआ है, उसमें से पानी गुजर रहा है, तो ये पानी जो है वो रिएक्शन करके आहिस्ता आहिस्ता डिसॉल्व करता जाएगा रॉक को, और अल्टीमेटली क्या होगा कि जो एक पतला सा क्रैक था हमारे पास, अब वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जाएगा, मतलब वाइड होता जाएगा। और इस क्रैक में से पानी जबकि गुजरता जा रहा है, इसलिए एक पॉइंट ऐसा आएगा जबकि एक शाफ्ट बन जाएगी। शाफ्ट कहते हैं एक हॉलो स्पेस को। मतलब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने रेड कलर से जो एक डब्बा बनाया है, that indicates that this is a rock. यहाँ पर पानी मौजूद है, पानी का सरफेस जहां पर बार बार जाकर टच कर रहा है, आप कह सकते हैं कि ये एक पहाड़ है और यहाँ उसके साइड पे कोई समंदर है जिसकी लहरें आकर टकरा रही हैं। अब जब पानी बहुत स्पीड के साथ, इतने प्रेशर के साथ टकराता रहेगा एक ही पॉइंट पे, तो सबसे पहले बनेगा एक क्रैक। अगर मैं इसको रिमूव कर दूं तो आप देखें एक क्रैक बनेगा। अभी सिर्फ एक क्रैक बनेगा। उसके बाद जब ये पानी मारता जाएगा उसी पॉइंट पे जोर जोर से प्रेशर एक्सर्ट करेगा, तो ये क्रैक आहिस्ता आहिस्ता खुलता जाएगा, मतलब वाइड होता जाएगा और एक शाफ्ट बन जाएगी लाइक this. मतलब shaft is this hollow space जो बीच में मौजूद है। इस हॉलो स्पेस से क्या होगा कि पानी यहां से अंदर जाएगा और यहां से बाहर निकल जाएगा, जिस तरह मैंने यहाँ स्प्लैश बनाकर आपको दिखाई है। इसका मतलब कि पहले पानी के प्रेशर की वजह से या लहरों के टकराने की वजह से इस पत्थर में क्रैक आया, और क्योंकि फिर वहां से पानी टकराता जा रहा था तो आहिस्ता आहिस्ता करके इसके बीच की स्पेस जो है वो वाइड होती गई। अब जब वो वाइड होती गई तो वहां से पानी जो था वो इजीली क्रॉस कर सकता था। पानी पहले यहाँ तक पहुंचा, फिर यहाँ तक पहुंचा और उसको मारते मारते उसके बीच में जगह बनाते हुए ऊपर तक पहुंच गया। मतलब क्रैक में से जगह बनाता हुआ ये पानी फ्रॉम दिस पॉइंट पहुंच गया है on the top of this rock. बीच में जो हॉलो स्पेस है that is the shaft I am talking about. और आपको पता चल गया कि किस तरह से वाटर पहले आराम से सीप करता है फ्रॉम द रॉक और फिर क्रैक में से जब वो गुजरता जाता है तो क्रैक वाइड हो जाता है और जब क्रैक वाइड हो जाता है तो हॉलो स्पेस बन जाती है। उस हॉलो स्पेस को हम कहते हैं शाफ्ट। अब चलते हैं सेकंड पॉइंट की तरफ। Water pours down the shaft eroding more and more rock. जैसा मैंने बताया कि वाटर जो है वो इस शाफ्ट में से गुजरता जाएगा और क्या होगा अल्टीमेटली कि हमारा ये शाफ्ट भी वाइड होता जाएगा क्योंकि अब ये जोर से फ्लो कर रहा है from the inside of the rock. तो जो इनर वॉल्स हैं उस शाफ्ट की जो बन चुकी है, I mean this shaft और इसकी ये इनर वॉल्स जो हैं आहिस्ता आहिस्ता डिसॉल्व होती जाएंगी क्योंकि पानी प्रेशर से इसमें से गुजर रहा है। फॉर्मिंग एन अंडरग्राउंड स्ट्रीम। अब एक तरह से ये अंडरग्राउंड स्ट्रीम ही बन गई है क्योंकि पानी वहां से गुजरता जा रहा था। अब पानी ने अपनी जगह बना ली है और एक स्ट्रीम की तरह वो फ्लो कर रहा है, मगर not on the surface of earth, मगर underneath the surface of earth, मतलब not on the exterior, in the interior of the earth. Finally, over hundreds of thousands of year a cave is formed. अगर यहाँ से फॉर एग्जाम्पल पानी फ्लो करता जाता है और इनर वॉल्स जो हैं वो डिसॉल्व होती जाती हैं, तो फिर क्या होगा कि आहिस्ता आहिस्ता जो इतनी विड्थ थी वो इंक्रीज कर जाएगी और पहले तो इतनी विड्थ बनेगी। अब इसमें से पानी ऊपर नहीं आ रहा, पानी आके ठहर जाएगा क्योंकि आपको पता है जब जगह कम मौजूद हो तो पानी ज्यादा प्रेशर से बाहर आता है। अगर जगह बड़ी होती जाएगी तो पानी जो है वो यहाँ आके ठहर जाएगा। ये एक अंडरग्राउंड स्ट्रीम है। अगर अल्टीमेटली इसमें केव बनना है उसके लिए जरूरी है कि पानी गुजरना बंद करे। अब हम देखते हैं कि केव में पानी गुजरना किस तरह से बंद करता है और पानी के बगैर अंडरग्राउंड स्ट्रीम केव में किस तरह कन्वर्ट होती है। तो ये है हमारा लास्ट पॉइंट जिससे आपको पता चलेगा कि केव किस तरह से इवेंचुअली बनता है। Once a cave is formed, अभी आप देखेंगे शाफ्ट फॉर्म हुई है और शाफ्ट आहिस्ता आहिस्ता वाइड होती जा रही है क्योंकि उसमें से पानी गुजर रहा है। अब ये होगा कि पानी गुजरता गुजरता एक पॉइंट ऐसा आएगा कि केव बन जाएगा। अभी आप सोचें कि उसमें पानी मौजूद है। Water dripping down from the roof or flowing over the walls evaporate and leave behind particles of solid calcium carbonate. आपको पता चल गया कि Limestone बना हुआ है कैल्शियम कार्बोनेट से, रेन वाटर में मौजूद है एक वीक एसिड, रेन वाटर ने हमारे सॉलिड रॉक को डिसॉल्व कर दिया है और कैल्शियम कार्बोनेट अब इस पानी में डिसॉल्व हो गया है। डिसॉल्व होने के बाद क्या होगा कि ये जो केव, फॉर एग्जांपल द शाफ्ट, जो अभी शाफ्ट बनी है उसमें से पानी गुजरना बंद हो जाएगा और जो पानी उसमें मौजूद है वो आहिस्ता आहिस्ता इवेपोरेट कर जाएगा। जैसे मैंने अभी पिछली डायग्राम में आपको बताया कि पहले थोड़ी सी जगह थी, पानी प्रेशर से बाहर आ रहा था लाइक ए फाउंटेन। उसके बाद क्या हुआ कि जगह बड़ी हो गई, पानी सेटल डाउन कर गया। अब वो पानी जब एक सेटल डाउन कर गया है तो अब वो इवेपोरेट करेगा। जब भी सनलाइट पड़ेगी या गर्मी बहुत ज्यादा होगी तो ये पानी इवेपोरेट करना शुरू कर देगा। जब इवेपोरेशन होती है तो पानी इवेपोरेट कर जाता है, उसमें मौजूद जो सॉल्ट होता है वो पीछे रह जाता है और यहाँ उसमें मौजूद सॉल्ट था कैल्शियम कार्बोनेट का। अब पीछे रह गया है पार्टिकल्स ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट। अब दो तरह से ये पार्टिकल्स जो हैं ये रहते हैं। Number one is stalactites and number two is stalagmites. Stalactite, stalactites का मतलब है that they grow down from the ceiling. अगर छत से नीचे की तरफ पानी ड्रिप हो रहा है तो क्या होगा कि ड्रिप होते होते वो इवेपोरेट कर जाएगा और सॉल्ट पार्टिकल्स बिल्कुल ड्रिपिंग शेप में वहां रह जाएंगे। और dripping shape in the form of drop नहीं होती बल्कि एक बहुत पॉइंटेड किस्म की शेप होती है, जिस तरह मैंने यहां दिखाई है। तो this one is our stalactite. अगला है stalagmite that grow up from the floor. दूसरी जो इवेपोरेशन है वो ऐसे है जैसे जमीन से ऊपर की तरफ पानी इवेपोरेट कर रहा है। अब जब इवेपोरेट करेगा पानी वो भी इसी तरह कैल्शियम कार्बोनेट के पार्टिकल्स पीछे छोड़ जाएगा और जब वो कैल्शियम कार्बोनेट के पार्टिकल्स इवेपोरेट होते हुए छोड़ेगा तो इस तरह पॉइंटेड किस्म के सॉल्ट्स जो हैं वो रह जाएंगे from the ground to an upward position. तो हमारे पास दो तरह से पानी ने इवेपोरेट किया और पीछे सॉल्ट छोड़ दिया। वो कौन सी दो टाइप्स थी? नंबर वन is स्टैलेक्टाइल जो कि है ये वाली। सबसे पहले पानी जो है जब वो सीलिंग मतलब छत से नीचे की तरफ ड्रिप होगा तो क्या होगा कि ड्रिप होते होते वो इवेपोरेट कर जाएगा और जो भी कैल्शियम कार्बोनेट पार्टिकल्स हैं वो एक पॉइंटेड ड्रिपिंग शेप में सीलिंग के साथ लगे रह जाएंगे। और बिल्कुल उसी तरह जब पानी नीचे से ऊपर की तरफ इवेपोरेट करेगा, जिसको हम कहते हैं स्टैलेग्माइट, तो इवेपोरेट होता हुआ जब वो कैल्शियम कार्बोनेट पार्टिकल्स छोड़ देगा इन अ पॉइंटेड शेप, जिस तरह ऊपर था बिल्कुल उसी तरह नीचे, तो इसको हम कहेंगे स्टैलेग्माइट। अब इसी तरह जब कैल्शियम कार्बोनेट हमारी वॉल्स के हर तरफ रह गया है, मतलब डिपॉजिट हो गया है, तब होगा फॉर्मेशन ऑफ केव।
तो आपको पता चला कि पहले एक क्रैक हुआ, क्रैक में से पानी गुजरा, उसने उसकी शाफ्ट बना दी। अब जब जगह ज्यादा हो गई, वाइड जगह थी, पानी का इवेपोरेट होना ज्यादा आसान था, तो फिर पानी इवेपोरेट कर गया और जो पीछे खाली जगह बच गई that is called our cave. वो हमारा केव बन गया। और केव बनने की एक कैरेक्टरिस्टिक ये है, केव की हर दीवार पर कैल्शियम कार्बोनेट डिपॉजिट हुआ होता है। अब या तो वो सिंपली डिपॉजिट हो जाएगा और हमें नजर नहीं आएगा, या तो वो इस तरह पॉइंटेड शेप्स में सीलिंग से और फ्लोर से अपनी ऑपोजिट डायरेक्शन में पॉइंट आउट कर रहा होगा। तो अब आपको पता चल गया जो केव हम हमेशा से सुनते आते थे और कार्टून्स में देखते थे कि जंगल में केव मौजूद है, वो एक्चुअली बनता कैसे है। तो उम्मीद है आपको इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन बहुत अच्छी लगी होगी और आप ये कभी नहीं भूलेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।